नमस्कार दोस्तों, welcome to Dronacharya education. Friends, आज का वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो भी बीएड एंट्रेंस के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। सो दोस्तों, यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन होगा, Gram Sabha came into existence in which amendment of the constitution. Gram Sabha जो है कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के दौरान जो है आया है। ऑप्शन में रहेगा 73, 74, 71 या फिर none of this. Right answer यहाँ पर आपका रहेगा दोस्तों 73 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो कि 1992 में हुआ है। इसके दौरान जो कि आपका पंचायती राज सिस्टम हुआ है और यहाँ पर आपका ग्राम सभा आएगा। सेवेंटी फोर्थ यहाँ पर हम बात करें तो दोस्तों ये म्यूनसिपालिटी के बारे में जो भी यहाँ पर आपका बोला गया seventy fourth constitutional amendment act. ठीक, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, economic planning is on which list of the constitution of India. तो इकोनॉमिक प्लानिंग जो है कौन सा लिस्ट में यहाँ पर आपका रहेगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का। ऑप्शन में यहाँ पर आप देख सकते हो state list, union list, concurrent list या फिर none of this. Right answer यहाँ पर आपका रहेगा जो कि कंकरेंट लिस्ट में यहाँ पर आपका रहेगा। यहाँ पर स्टेट एंड यूनियन जो कि है सारे जो कि यहाँ पर इसके ऊपर जो कि है कुछ एक्शन ले सकते हैं जो भी आपका कंकरेंट लिस्ट में होता है। तो इकोनॉमिक प्लानिंग जो कि यहाँ पर आपका कंकरेंट लिस्ट में होगा। ठीक है, नेक्स्ट होगा which of the following is not a virus phage. Option में रहेगा स्मॉल पॉक्स, मॉम्स, रेबीज या फिर डिप्थेरिया। राइट आंसर यहाँ पर आपका रहेगा दोस्तों कि डिप्थेरिया यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। सो नेक्स्ट होगा who is associated with the red seed movement. कौन जो कि यहाँ पर हम देखें तो एसोसिएट है रेड सीड मूवमेंट से। ऑप्शन में रहेगा महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल या फिर अब्दुल गफ्फर खान। ओके, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा दोस्तों कि अब्दुल गफ्फर खान जो कि है रेड सीड मूवमेंट से जो है एसोसिएट है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है who among the following was the first nuclear reactor. इसमें से जो कि कौन सा जो कि फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर था। ऑप्शन में रहेगा पूर्णिमा वन, अप्सरा, कामिनी या फिर ध्रुव। ओके, तो यहाँ पर हम देखें तो दोस्तों इसका जो कि राइट आंसर रहेगा ये अप्सरा जो कि है फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट होगा यहाँ पे in which schedule of the constitution of India mention the official languages. Official languages जो कि कौन सा शेड्यूल में जो कि है मेंशन है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका जो कि राइट आंसर रहेगा दोस्तों शेड्यूल एट में जो कि है लैंग्वेजेस के बारे में बोला गया है जो कि ट्वेंटी टू जो कि ऑफिशियल लैंग्वेज है इंडिया का। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट होगा व्हेन राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान हैज स्टार्टेड। तो राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान जो है कब स्टार्टेड हुआ है, कब इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ है। ओके, तो ऑप्शन में देख सकते हो 2012, 2013, 2014 या फिर 2015। दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा जो कि 2013 में जो कि है ये स्टार्टेड हुआ है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट होगा South Asian Association of Regional Cooperation SAARC का सेक्रेटेरिएट जो कि है कहाँ पर है, इसका हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर होगा? ऑप्शन में यहाँ पर देख सकते हो ढाका बांग्लादेश, काठमांडू नेपाल या फिर Islamabad Pakistan, none of the above. Okay, तो सार्क का यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि हेडक्वार्टर रहेगा दोस्तों काठमांडू नेपाल में है ये। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following soil is red colour due to iron oxide. कौन सा सॉइल का जो कि कलर जो कि रेड है आयरन ऑक्साइड के वजह से? ऑप्शन में रहेगा forest soil, laterite soil, black soil या फिर एलुवियल सॉइल। फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि राइट आंसर रहेगा ये लेटराइट सॉइल जो कि इसका कलर रेड होता है ड्यू टू आयरन ऑक्साइड। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हम देखेंगे, by which year the minimum degree qualification for teaching is going to be a four year integrated B Ed degree. तो यहाँ पर हम देखें तो ये क्वेश्चन जो कि आपका रहेगा एन ई पी 2020 का है। तो कौन सा ईयर तक जो कि आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन जो कि रहेगा टीचिंग के लिए जो कि four year integrated B Ed जो कि होगा। ओके, तो यहाँ पर हम देखें तो इसका राइट आंसर रहेगा जो कि बाय 2030 तक ये हो जाएगा, ये मेंशन है आपका एन ई पी 2020 में। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट होगा according to NEP 2020 the vocational education will start from. NEP 2020 के हिसाब से यहाँ पर हम देखें तो वोकेशनल एजुकेशन जो है कब से स्टार्ट होगा, कौन सा क्लासेस से यहाँ पर हम देखेंगे, class fifth, class six, class eight या फिर क्लास सेवन। यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा जो कि क्लास एट से जो कि यहाँ पर स्टार्ट होगा vocational education according to NEP. Next होगा M E R U stand for. M E R U का फुल फॉर्म यहाँ पर आपका पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि राइट आंसर रहेगा यहाँ पर आप देख सकते हो multilingual education and research universities. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, multilingual education and research universities. ठीक है, next NEP 2020 started to establish a national repository of high quality resource on foundational literacy and numeracy on government digital platform. What is the name of the government digital platform? Option में रहेगा एनसीईआरटी, दीक्षा, दिशा या फिर निष्ठा। दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर रहेगा जो कि दीक्षा, जो कि इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट सो नेक्स्ट होगा which of the following is an irrational number. Option में यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों। ओके, तो यहाँ पर हम देखें तो इरेशनल नंबर जो कि यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि जो भी नंबर को आप पी बाई क्यू में नहीं लिख सकते हो, जैसे कि आपका रेशनल नंबर होता है कि आपको पी बाई क्यू में लिखना होता है, लिख सकते हो उस नंबर को। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कौन सा नंबर यहाँ पर आपका जो भी रहेगा इसको हम पी बाई क्यू में नहीं लिख पाएंगे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर आपका zero point zero one zero zero, तो ऐसे जो कि ये मतलब इन्फाइनाइट तक जा रहा है, तो इसको हम नहीं लिख पाएंगे। बाकी ऑप्शन भी यहाँ पर हम देख सकते हैं, 0.01 को यहाँ पर आप लिख सकते हो बहुत अच्छे से, जो कि वन बाई हंड्रेड हो जाएगा। उसके बाद देखो यहाँ पर आपका सी यहाँ पर आपका जो रहेगा 0.33 मीन्स यहाँ पर आपका केवल 3 ही यहाँ पर आपका रिपीटेशन हो रहा है, तो इसको हम लिख सकते हैं जैसे कि 0.3 बार, ठीक है। और इसको भी हम पी बाई क्यू में लिख सकते हैं, जो कि आपका थ्री बाई नाइन हो जाएगा ये नंबर। उसके बाद देखो यहाँ पर आपका डी का 0.121212, तो यहाँ पर भी आपका रिपीटेशन हो रहा है, तो 0.12 का बार ये हो जाएगा और इसको हम लिख पाएंगे one two divided by ninety nine, ठीक है। तो ये सारे नंबर को हम पी बाई क्यू में लिख पाएंगे, बट यहाँ पर आप देखो इसका जो कि रिपीटेशन भी ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ मतलब सिस्टमेटिक हो रहा है, तो 0.1 उसके बाद 0.01 ऐसे जो कि बढ़ते जा रहा है, तो इस नंबर को हम जो कि है पी बाई क्यू में नहीं लिख पाएंगे। तो यहाँ पर आपका इरेशनल नंबर ये हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए जो कि होगा राइट आंसर, ठीक है। सो नेक्स्ट होगा where is the headquarter of the International Court of Justice located. International Court of Justice का जो कि हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ऑप्शन में रहेगा the Hague, Paris, Washington DC, New York. दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा जो कि द हग जो कि नेदरलैंड में है और यहाँ पर जो कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जो कि हेडक्वार्टर है, तो राइट आंसर होगा the Hague, option number A यहाँ पर आपका सही होगा। नेक्स्ट होगा the first speaker of Lok Sabha was. Lok Sabha का फर्स्ट स्पीकर जो कि है कौन रहे थे? ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन में रहेगा K M Munshi, C D Deshmukh and next यहाँ पर हम देखें तो G V Mavalankar and S J Kania. तो यहाँ पर हम देखें तो फर्स्ट स्पीकर ऑफ लोकसभा जो कि है ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि जी वी मावलंकर जो कि है रहे थे फर्स्ट स्पीकर ऑफ लोकसभा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो कि यहाँ पर आपका सही होगा। सो नेक्स्ट होगा who among the following is the author of Meghdoot. Meghdoot का ऑथर कौन है? ऑप्शन में यहाँ पर आपका रहेगा बाणभट्ट, कल्हण, कालिदास या फिर तुलसीदास। दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा जो कि मेघदूत का ऑथर जो कि होंगे कालिदास, यहाँ पर आपका सही आंसर होगा option number C. Okay, next next होगा the famous Chinese traveller Fahien came into India during the reign of. Fahien जो कि है इंडिया में एक चाइनीज ट्रैवलर है जो कि इंडिया में आए थे, आ, कौन सा राजा के जो कि समय में आए थे? ऑप्शन में रहेगा हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त टू, कनिष्क या फिर समुद्रगुप्त। दोस्तों यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि राइट आंसर रहेगा चंद्रगुप्त टू के समय में जो कि आए थे चाइनीज ट्रैवलर फायन। ओके, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हम देखेंगे, Aditya Mittal who was seen in news is associated with which sports. Aditya Mittal जो कि है कौन सा स्पोर्ट्स से जो कि एसोसिएट है? ऑप्शन में रहेगा क्रिकेट, चेस, बैडमिंटन या फिर हॉकी। फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर रहेगा जो कि ये चेस से जो कि एसोसिएट है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट होगा in which of the following national parks Indian rhinos is conserve. Indian rhino जो कि है कौन सा नेशनल पार्क में जो कि है? ऑप्शन में रहेगा Corbett national park, Kaziranga national park, Manas sanctuary या फिर कैमूर। तो यहाँ पर हम देखें तो दोस्तों इसका जो कि राइट आंसर रहेगा ये काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपको इंडियन राइनोज देखने को मिलेंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा the first round table conference in the year 1930 was held at. First round table conference जो कि हुआ 1930 में हुआ था, तो ये कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन में रहेगा मद्रास, कलकत्ता, लंदन या फिर साउथ अफ्रीका। फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर रहेगा जो कि ये लंदन में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट होगा what is the area of the major sector of a circle of radius 10 centimetre if the arc subtended an angle of 90 degree. तो यहाँ पर आपको मेजर सेक्टर का जो कि आपको एरिया पूछा गया है, जिसका जो कि यहाँ पर एक सर्किल यहाँ पर हम देखें तो एक सर्किल का रेडियस है यहाँ पर आपका 10 सेंटीमीटर, सर्किल का रेडियस है 10 सेंटीमीटर और जो कि यहाँ पर आपका 90 डिग्री का यहाँ पर आपका सेक्टर रहेगा, आर्क रहेगा। ओके, बट आपको जो कि पूछा गया है मेजर सेक्टर मीन्स ये वाला सेक्टर का जो कि आपको एरिया पूछा गया है। ओके, तो यहाँ पर हम क्या फार्मूला यूज करेंगे, जैसे कि आपका मेजर सेक्टर का यहाँ पर हम देखेंगे तो ये आपका रहेगा जो कि ये 90 डिग्री हो गया तो ये एंगल आपका रहेगा 270 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर हम एरिया जो कि आपका रहेगा, एरिया का फॉर्मूला यहाँ पर आपका रहेगा theta by 360 degree multiply pi r square. तो यहाँ पर हम मेजर सेक्टर का जब निकालेंगे तो यहाँ पर हम 270 डिग्री यहाँ पर हम पुट करेंगे थीटा की जगह। यहाँ पर आपका माइनर सेक्टर यहाँ पर हम 90 डिग्री का आपको पूछा गया तो आप 90 डिग्री पुट करेंगे, बट यहाँ पर आपको मेजर सेक्टर पूछा गया तो ये सेक्टर का आपको यहाँ पर पुट करना है डिग्री, तो 270 डिग्री। तो यहाँ पर हम लिखते हैं 270 degree divided by 360 multiply pi r square. तो पाई का वैल्यू रहेगा 22 by seven multiply r square जो कि यहाँ पर आपका 10 का स्क्वायर मीन्स यहाँ पर हम 100 लिखते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जीरो जीरो कट जाएगा, थ्री नाइन ज़ा twenty seven and three यहाँ पर आपका वन थ्री टू। ओके, और भी यहाँ पर आपका थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री फोर ज़ा यहाँ पर आपका कट जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम देखें तो फोर से यहाँ पर हम कट कर पाएंगे, फोर से यहाँ पर आपका ट्वेंटी फाइव कट होगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव यहाँ फोर ज़ा वन हंड्रेड, तो यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना होगा। जैसे कि यहाँ पर हम देखें तो ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई ट्वेंटी टू यहाँ पर आप कर सकते हो, तो टू फाइव ज़ा टेन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन प्लस वन फिफ्टीन, यहाँ पर आपका जीरो फाइव वन। तो यहाँ पर हम देखें तो आपका रहेगा ये फाइव सिक्स वन, तो वन सिक्स फाइव ज़ीरो और नीचे जो कि यहाँ पर आपका सेवन है तो one six five zero divided by seven यहाँ पर आपका रहेगा आंसर। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आप देख सकते हो इसका सही आंसर हो जाएगा। ये आपका मेजर सेक्टर का एरिया जब आपको पूछा जाए तो, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों नेक्स्ट होगा what is the sum of first twelve natural numbers. First twelve natural numbers का जो कि आपको सम निकालना है, तो नेचुरल नंबर जो कि आपका वन से स्टार्ट होता है तो वन से ट्वेल्व तक जो कि आपका नंबर रहेगा इनका जो कि आपको सम पूछा गया है। ओके, तो इसमें हम देखें तो दोस्तों sum of the natural number का जो कि आपका होता है फार्मूला रहेगा n into n plus one divided by two होता है। तो यहाँ पर जो कि आपको एन में आपको ट्वेल्व पुट करना है, तो twelve into twelve plus one means thirteen divided by two होगा। ओके, तो यहाँ पर हम देखें तो टू से आपका कट जाएगा टू सिक्स था ट्वेल्व और सिक्स यहाँ पर आपका सिक्स मल्टीप्लाई थर्टीन करेंगे तो हो जाएगा सेवेंटी एट। तो आंसर जो कि यहाँ पर आपका बन जाएगा सेवेंटी एट, ठीक है। सो नेक्स्ट होगा the product of a rational number and an irrational number is. एक rational number and a irrational number का जो कि प्रोडक्ट जो कि यहाँ पर आपका क्या होगा। दोस्तों यहाँ पर जो कि आपका राइट आंसर रहेगा ये इरेशनल नंबर होगा। जब आप एक रेशनल नंबर जैसे कि मान लो वन बाई टू मल्टीप्लाई यहाँ पर हम एक इरेशनल नंबर जैसे कि आपका रूट टू होगा, ठीक है, और इसको हम देखो लिख पा पाएंगे वन बाई टू को हम लिख पाएंगे root two multiply root two होगा, और उसके ऊपर जो कि रूट टू है तो रूट टू रूट टू कर जाएगा तो वन बाई रूट टू होगा। तो जो कि यहाँ पर हम देखें तो एक rational number and irrational number का जो कि इसका प्रोडक्ट बनेगा यहाँ पर एक इरेशनल नंबर बनेगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी जो कि है सही होगा, ठीक है। सो नेक्स्ट होगा formative assessment is. Formative assessment क्या है? ऑप्शन में रहेगा assessment for learning, assessment of learning, assessment as learning या फिर असेसमेंट ऑफ लर्नर्स। दोस्तों यहाँ पर हम देखें तो फॉर्मेटिव असेसमेंट जो कि होता है असेसमेंट फॉर लर्निंग होता है, ठीक है, जो कि ड्यूरिंग टीचिंग जो कि यहाँ पर आप कर सकते हो फॉर्मेटिव असेसमेंट। यहाँ पर हम देखें तो असेसमेंट ऑफ लर्निंग जो कि होता है ये समेटिव असेसमेंट में आ जाता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हम देखते हैं Sahara desert spread through which of the following countries. Sahara desert जो कि है कौन सा कंट्री में जो कि है स्प्रेड हुआ है? ऑप्शन में रहेगा कुवैत, कतर, मोरक्को या फिर ओमान। दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा जो कि ये मोरक्को में ये स्प्रेड है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, a card is taken out at random from a pack of 52 cards number from 1 to 52. The probability that the number on the card is a prime number less than 20 is. Okay, तो यहाँ पर जो कि 52 कार्ड्स है, जहाँ पर लिखा गया है 1 टू 52 तक सारे कार्ड में एक नंबर लिखा गया है। तो यहाँ पर आपको पूछा गया कि प्रोबेबिलिटी कितना होगा एक प्राइम नंबर आने का, जो कि 20 से लेस होगा। ठीक है, तो पहले हम निकाल लेते हैं कि 20 के अंदर जो कि कितने प्राइम नंबर होंगे। तो यहाँ पर हम देखें तो 2, 3, 5, 7, 11, 13 होगा, उसके बाद 17 एंड 19। तो टोटल जो कि यहाँ पर आपका 8 प्राइम नंबर है। तो प्रोबेबिलिटी यहाँ पर हम निकालेंगे तो प्रोबेबिलिटी जो कि लेस देन 20 होगा, तो 8 जो कि है प्राइम नंबर आएंगे और टोटल जो कि यहाँ पर आपका कार्ड है 52, तो 8 बाई फिफ्टी टू हो जाएगा इसका प्रोबेबिलिटी। तो इसको हम देखो 4 से कट करते हैं, 4 टू ज़ा एट एंड 4 थर्टीन ज़ा फिफ्टी टू। तो प्रोबेबिलिटी यहाँ पर आपका आ जाएगा टू बाई थर्टीन, इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी जो कि है सही होगा। ठीक है, सो दोस्तों आज का वीडियो में इतना ही था। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर लीजिएगा एंड चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you friends, thank you for watching.